Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP TGT and PGT commerce की क्लासेस के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
The demand curve for a product will shift outwards to the right when, यानी कि जो डिमांड कर्व होता है हमारा किसी प्रोडक्ट के लिए वो हमारा शिफ्ट हो रहा है आउटवर्ड की तरफ। यानी कि देखिए यहाँ पर हिंदी में भी लिखा हुआ है दाईं ओर की तरफ बाहर की ओर जाएगा, तो उसका क्या मतलब होता है। The price of a substitute goods rise, यानी कि जो हमारा जो उसी के जैसा जो स्थानापन्न अच्छे मूल्य का, जिसको हिंदी में यहाँ पर लिखा गया है, यानी कि उस सिमिलर प्रोडक्ट जो है उसके प्राइस में वो राइज हो जाएगा उसका प्राइस, या फिर कंज्यूमर इनकम फॉल, कंज्यूमर की जो इनकम है डाउन होने पर होगा ऐसा, या फिर consumer expect the price of a good fall in the future, या फिर कंज्यूमर एक्सपेक्ट करेगा कि जो प्रोडक्ट है उसका प्राइस फ्यूचर में डाउन हो जाएगा, या फिर the price of the product itself itself fall, यानी कि जो जिस प्रोडक्ट के लिए यहाँ पर ये शिफ्ट हो रहा है उसी प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो अपने आप डाउन हो जाएगा। तो ये किस सिचुएशन में होगा जब हमारी डिमांड फॉल होगी आउटवर्ड साइड में। तो देखिए हमारी जो डिमांड कर्व है हमारी वो आउटवर्ड साइड में फॉल करेगी, या फिर हम कह रहे हैं आउट, आउटवर्ड साइड में जाएगी, क्योंकि आपको पता है डिमांड कर्व जो होता है हमारा क्या होता है, डाउनवर्ड होता है, ठीक है। अब यहाँ पर बात की जा रही है आउटवर्ड की, तो यहाँ पर ये तब होगा ना ही कंज्यूमर की इनकम फॉल में होगा, ना ही कंज्यूमर जो फ्यूचर में प्राइस फॉल होगा तब होगा, और ना ही उस सिमिलर प्रोडक्ट में फॉल होगा। ये सिर्फ तब हो सकता है जब उसी प्रोडक्ट, यानी कि जो उसके जैसे सिमिलर प्रोडक्ट है, सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट है, उसमें फॉल आया, उसका राइज आ जाएगा। जब उसके प्राइस राइज हो जाएंगे तो यहाँ पर जो हमारा डिमांड कर्व है वो हमारा शिफ्ट हो जाएगा आउटवर्ड साइड में, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जब हमारा सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो हमारा यहाँ पर राइज होगा तभी हमारा जो डिमांड कर्व है वो आउटसाइड में वर्क करेगा। I hope ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the demand for good is relatively price elastic, यानी कि किसी प्रोडक्ट की जो डिमांड है वो अगर रिलेटिवली प्राइस इलास्टिसिटी है और उसके प्राइस जो है राइजेस में है, द रेवेन्यू will, तब रेवेन्यू की क्या पोजीशन होगी, जब हमारा रेवेन्यू फॉल करेगा, रिमेन कांस्टेंट यानी वैसा ही रहेगा, राइज यानी कि बढ़ जाएगा, या फिर depends on how supply response, यानी कि ये देखेगा कि सप्लाई उस तरह से क्या उसकी रेस्पॉन्डेंस है, यानी कि वो किस तरह से रिस्पॉन्स कर रही है। तो देखिए अगर यहाँ पर हम देखें कि अगर किसी भी गुड के लिए डिमांड हमारे इनइलास्टिक है और उसके जो प्राइस हैं वो राइज हो रहे हैं, तो ये तभी होगा जब हमारा जो रेवेन्यू है, अब इसके लिए जो रेवेन्यू हो जाएगा वो हमारा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, हमारा रेवेन्यू बढ़ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि रिलेटिवली इनइलास्टिक है प्रोडक्ट यहाँ पे, तो रेवेन्यू यहाँ पर हमारा ऑफकोर्स बढ़ेगा ही, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following option is not an example of market failure. अब इसमें से कौन सा मार्केट फेलर का एग्जाम्पल नहीं है, हमें ये बताना है। ऑप्शन है failure to produce merit goods, यानी मेरिट गुड्स को प्रोड्यूस करने में फेल है, produce public goods, public goods को प्रोड्यूस करने में फेल है, या फिर जो फर्म का जो प्रॉफिट है उसको मैक्सिमाइज नहीं कर पा रही है, या फिर जो अकाउंट एक्सटर्नीज है उसको नहीं देख पा रही है। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो मार्केट फेलर के लिए ये एक पॉइंट हो सकता है कि वो जो मेरिट गुड्स हैं या पब्लिक गुड्स हैं उनको प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है। जब उनको प्रोड्यूस नहीं कर पाएगी तो मार्केट में वो किस तरह से वर्क करेगी। उसके साथ ही साथ देखें तो एक्सटर्निटीज़ जो होती हैं उनको आ, उनका जो लेखा जोखा होता है उनको करने में उसको प्रॉब्लम आ रही है, तो उसकी सारी जितनी भी प्रोसेसिंग होगी वो सब बेकार हो जाएगी। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखें तो देखिए प्रॉफिट जो है वो यहाँ पर इसमें फिट नहीं बैठ रहा है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट फेलर की बात की जा रही है। तो मार्केट फेलर उसकी जो अगर हम बात करें उसकी जो वर्किंग है वो मार्केट से रिलेटेड है, यहाँ पे प्रॉफिट से कोई मतलब नहीं है उसका। वो मार्केट में क्या काम है उसका, प्रोडक्ट को सप्लाई करना और जो भी मार्केट में कंडीशंस हो रही हैं उसका सारे लेखा जोखा रखना, बाहर क्या प्रॉब्लम है, क्या ट्रेंड है, क्या फैशन चल रहा है, ये सारी चीज़ें रखना। जब वो ये सब चीज़ नहीं कर पाएगी तो वो मार्केट में फेल हो जाएगी। इसलिए यहाँ पर जो इसका एग्जाम्पल नहीं है वो है यहाँ पे option number C, failures of a firm to maximise its profit. ये इसका एग्जाम्पल नहीं है। बाकी सारी सिचुएशंस ऐसी हैं जिसमें एक कंपनी मार्केट फेलर की पोजीशन में जा सकती है अगर वो इन सारी सिचुएशंस पे ध्यान नहीं देगी तो, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is an example of a primary form of business activity. अब इसमें से कौन सा यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्राइमरी बिजनेस एक्टिविटी का प्राइमरी फॉर्म नहीं है, ठीक है, यानी कि प्राथमिक रूप या प्राथमिक कारण नहीं है, जैसे कि hair dressing, automobile production, banking या फिर फॉरेस्ट्री। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो अगर हम बिजनेस एक्टिविटी की बात करें तो देखिए बिजनेस एक्टिविटी कोई भी बिजनेस हो सकता है, तो हेयर ड्रेसिंग भी एक एक्टिविटी है ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन में एंड बैंकिंग भी, जबकि फॉरेस्ट्री बैंकिंग बिजनेस एक्टिविटी की प्राइमरी सोर्स में नहीं आती है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the price of a goods will tend to rise if, यानी कि जो हमारा जो प्राइस है गुड्स का वो उसकी कीमत अगर बढ़ती है तो क्या होगा। The current price is above the equilibrium, यानी कि जो हमारा करंट प्राइस है किसी प्रोडक्ट का वो हमारे इक्विलिब्रियम से ऊपर होगा, या फिर जो हमारा करंट प्राइस है इक्विलिब्रियम के नीचे जाएगा, या फिर हमारी quantity demand is less than quantity supplied, यानी कि जो हमारी जो भी क्वांटिटी डिमांड आ रही है वो हमारी कम हो जाएगी सप्लाई से, या फिर reduction in the cost of substitute commodity, यानी कि जो सब्सटीट्यूट कमोडिटी है उसमें कमी आ जाएगी उसकी कॉस्ट में। तो देखिए जब हमारे माल की कीमत अगर बढ़ती है तो, तो इसमें क्या होगा, जो हमारा इक्विलिब्रियम जो हमने सेट करके रखा है उससे हमारा जो करंट प्राइस होगा वो लो हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए जब किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ता है तो वो हमारा यहाँ पर इस सिचुएशन में जो हमारा इक्विलिब्रियम हमने सेट किया होता है उससे हमारा करंट प्राइस क्या हो जाता है, लो चला जाता है। इसलिए यहाँ पर जो हमारी कंडीशन आएगी वो हमारी ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे। नेक्स्ट है प्रोडक्टिविटी इज मेजर्ड बाय। अब जो प्रोडक्टिविटी होती है हमारी किसके थ्रू मेजर की जाती है, the growth on product of a firm, यानी कि एक फर्म के आउटपुट पर, the growth on profit of a firm, यानी कि जो फर्म का जो प्रॉफिट है उसकी ग्रोथ पर, टोटल आउटपुट या टोटल इनपुट पर, या फिर total output of investment in capital goods, यानी कैपिटल गुड्स में जो भी हमने टोटल अमाउंट का इन्वेस्टमेंट किया है उस पर। तो देखिए प्रोडक्टिविटी की अगर हम बात करें तो ये हमारे ऑलवेज मेजर की जाती है total output upon total input, यानी कि टोटल कितना आउटपुट आया है और उससे कितना इनपुट निकल कर आया है। आउटपुट इनपुट के बेसिस पर ही हम प्रोडक्शन की मेजरमेंट कर सकते हैं कि हमारी कितनी प्रोडक्टिविटी निकल कर आई है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main objective of macro economic policy is, यानी कि जो मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है ये बताना है। ऑप्शन है a high and stable level of employment, यानी कि एक उच्च और स्थिर लेवल का एम्प्लॉयमेंट देना, यानी कि अच्छा और स्टेबल है, यानी कि स्टेबल का मतलब यहाँ पर यह है कि उनको ऐसा नहीं हो कि कुछ टाइम पीरियड के लिए आप दे रहे हैं, स्टेबल होना चाहिए एम्प्लॉयमेंट उनके लिए, ठीक है। तो इसका ये मतलब है। या फिर a low and stable rate of inflation, यानी कि कम और स्टेबल लेवल का हमें इन्फ्लेशन देना है, या फिर a stable and satisfactory rate of economic growth, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें मैक्रो इकोनॉमिक की तो आपको ये पता होगा मैक्रो इकोनॉमिक हमारा किस पर बेस्ड होता है, ठीक है। तो अगर हम इसकी पॉलिसीज़ की बात करें मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी की, तो इसके अंदर यहाँ पे सारे ऑप्शंस हमारे फिट बैठते हैं, ये इसका ऑब्जेक्टिव होता है, इसलिए ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी में हम ये देखते हैं कि जो हमारा एम्प्लॉयमेंट है हम हाई लेवल का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करें और वो इनका क्या हो, स्टेबल लेवल का हो, यानी कि किसी को भी अगर हम एम्प्लॉयमेंट करें दें तो ऐसा ना हो कि वो कुछ टाइम पीरियड का हो और उसके बाद वो अनएम्प्लॉयमेंट फिर से हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेबल होना चाहिए। उसके साथ ही साथ अगर इन्फ्लेशन हो रहा है तो वो क्या होना चाहिए, लो होना चाहिए, बहुत कम इन्फ्लेशन हो जिससे कि किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, इकोनॉमिक प्रॉब्लम। उसके बाद stable and satisfactory rate of economic growth, यानी कि जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है वो सेटिस्फैक्ट्री होनी चाहिए, मतलब जितना हमने टारगेट अपना बना के रखा है उतने तो इकोनॉमिक ग्रोथ हमारी होनी ही चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी का पार्ट होती हैं, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Who was the first argued that the purpose of business was to make profit, यानी कि पहले किसने बताया था कि बिजनेस का पर्पस होता है प्रॉफिट को, अ, बनाना। अ, मिल्टन फ्राइडमैन ने, मार्केट, मार्केट रिचर ने, एलेन स्टैमबर्ग ने या फिर जॉन क्रेन ने। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी जरूर कर लीजिएगा, बहुत पूछे जाते हैं। तो ये बताया था मिल्टन फ्राइडमैन ने कि एक बिजनेस का पर्पस होता है प्रॉफिट को बनाना, ठीक है। स्टैटिक क्वेश्चन था एक तरह से, मतलब एज इट इज आपको इसमें कुछ समझने वाली बात नहीं है, आपको एज इट इज बस नाम याद रख लेना है। नेक्स्ट है what does the PPE, PPE की ये यहाँ पे जो और या फिर पी थ्री जो इनिशिएटिव होता है उसमें आपको इसकी फुल फॉर्म बतानी है। Public policy papers, public private partnership, private procurement production या फिर पर्सनल प्रोडक्शन प्रपोजल। तो देखिए ये भी बहुत सिंपल है, आप सबको पता होगा। पीपी की फुल फॉर्म यहाँ पे होती है public private partnership, option B यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है what does the PFI initiative, अब पीएफआई की फुल फॉर्म बतानी है, private finance initiative, private fiscal initiative, public financial initiative या फिर प्राइवेट फाउंडेशन इनिशिएटिव। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए राइट आंसर है, यहाँ पे प्राइवेट फाइनेंस इनिशिएटिव यहाँ पे पीएफआई का फुल फॉर्म होता है। The term late industrialisation refers to, यानी कि जो लेट इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो टर्म है वो हमें क्या बताता है। ऑप्शंस हैं the need to delay industrialisation because of its threats to the environment, यानी कि पर्यावरण के लिए खतरे के कारण औद्योगिकरण में कोई देरी की आवश्यकता है, ये बताता है। या फिर ये बताता है the problem faced by many developing countries as they seek to catch up to the levels of development of richer economy, यानी कि बहुत सारी ऐसी डेवलप कंट्रीज हैं जो कि प्रॉब्लम फेस कर रही हैं, जो भी रिचर कंट्रीज हैं उनके लेवल पर आने में। थर्ड ऑप्शन है the belief that it is too late for many countries to industrialise, यानी कि ये विश्वास किया जाता है, उस ये सोचा जाता है कि बहुत सारी कंट्रीज इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए लेट हो गई हैं। या फिर फोर्थ ऑप्शन है that we are how entering a post industrialised world, जैसे कि या फिर यहाँ पर यह है कि हम जो हमारा जो पोस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन वर्ल्ड है उस पीरियड में हम एंटर नहीं कर पाए हैं, कैसे एंटर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लेट इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करें तो लेट इंडस्ट्रियलाइजेशन का मीनिंग यहाँ पर ये निकल कर आ रहा है कि कोई भी कंट्रीज हैं, बहुत सारी कंट्रीज जो हैं वो लेट हो चुकी हैं इंडस्ट्रियलाइज होने में, ठीक है, यानी कि वो अभी भी पुराने पैटर्न पे चल रही हैं, वहाँ उनकी कंट्रीज में इतनी इंडस्ट्री डेवलप नहीं हो पाई है, उनकी यहाँ पे इतनी मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, आ, मतलब इंडस्ट्री बेस्ड नहीं है, ठीक है, जिससे कि वो ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर पाए, तो लेट हो चुकी हैं अदर कंट्रीज के कंपैरिजन में, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following economist is regarded as having the development the theory of comparative advantage, यानी कि कंपैरेटिव एडवांटेज थ्योरी ये किस इकोनॉमिस्ट ने दी थी, Adam Smith, David Ricardo, John Stiglich या फिर अमर्त्य सेन। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, जो कि हमारा डेविड रिकार्डो।
नेक्स्ट है under perfect competition in long run हमारी क्या सिचुएशन होगी, हमें ये बताना है। All firms earn normal profit, यानी कि सारी फर्म्स परफेक्ट कंपटीशन में नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती हैं। Few firms earn super normal profit, यानी कुछ फर्म्स जो हैं वो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती हैं। All firms are at break even, break even point पर होती हैं। ब्रेक इवन का मतलब होता है no profit and no loss या फिर नन ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option number A. Perfect competition में लॉन्ग रन में हाँ, ये कहा जाता है कि सारी कंपनी जो होती हैं, सारी जो भी वहाँ पे फर्म्स होती हैं वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती हैं एज अ लॉन्ग रन। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the national income at market price is equal to, यानी कि अगर हम नेशनल इनकम की बात करें वो भी मार्केट प्राइस पर, तो हमारी किसके बराबर होगी? Gross national product at market price या फिर gross domestic product at market price, net national product at factor price या फिर नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पे नेशनल इनकम की बात कर रहे हैं वो कि मार्केट प्राइस के रेफरेंस में। तो यहाँ पर जो हमारा जो टोटल नेशनल प्रोडक्ट निकल कर आएगा वो हमारे फैक्टर कॉस्ट से रिलेटेड होगा। ठीक है, तो फैक्टर कॉस्ट के कंपैरिजन में डिफाइन किया जाएगा, वो हमारा इक्वल होगा इसके, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Net national product at factor cost हमारा ऑलवेज इक्वल होता है नेट नेशनल, जो नेट नेशनल इनकम होती है मार्केट प्राइस के। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if there is a single buyer it is called, यानी कि अगर सिंगल बायर होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? मोनोपोली, ओलिगोपोली, मोनोप्सोनी या फिर नन ऑफ द अबव। तो अगर हम सिंगल बायर की बात करें तो वो होता है हमारा मोनोप्सोनी। मोनोपोली में सिंगल सेलर होता है, ओलिगोपोली में फ्यू होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सिंगल बायर की बात की जा रही है जो कि मोनोप्सोनी में होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है यहाँ पे। नेक्स्ट आते हैं, a firm is having increasing returns to scale means, यानी कि एक फर्म है जिसका रिटर्न स्केल जो है इंक्रीजिंग लेवल पर है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब होता है, यानी कि इंक्रीजिंग कॉस्ट पर है, कांस्टेंट कॉस्ट पर है, डिक्रीजिंग कॉस्ट पर है या फिर नन ऑफ द अबव। तो देखिए अगर एक firm increasing rate to scale पर है तो इसका मतलब यहाँ, यहाँ ये होता है कि उसका स्केल इंक्रीज हो रहा है, यानी कि उसकी जो कॉस्ट जो है वो डिक्रीजिंग लेवल पर है, it's it's having decreasing cost, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, production can be measured in terms of which of the following, यानी कि जो हमारे प्रोडक्शन होता है वो हमारा किस टर्म्स में मेजर किया जाता है, total productivity, marginal productivity, average productivity या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो प्रोडक्शन की बात करें तो यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। हम प्रोडक्शन को अपने टोटल प्रोडक्टिविटी के बेसिस पर भी चेक कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, मार्जिनल और एवरेज के बेसिस पर भी। तो ये तीनों ही मेजर टू एक तरह से हम बोल सकते हैं पैरामीटर्स होते हैं जिनके बेसिस पर हम अपने प्रोडक्शन को चेक कर सकते हैं। राइट आंसर है डी। नेक्स्ट है।
Which is not covered under the scope of managerial economics. Managerial economics के अंदर कौन सा कवर नहीं किया जाता हमें ये बताना है। Profit management, accounting theory, pricing policy या फिर प्रोडक्ट एनालिसिस। तो देखिए यहाँ पर बात की जा रही है मैनेजेरियल इकोनॉमिक्स के अंदर की, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि हमारा अकाउंटिंग थ्योरी। अकाउंटिंग थ्योरी हमारा मैनेजमेंट का पार्ट नहीं है, जबकि प्रॉफिट मैनेजमेंट हमारा मैनेजरियल पार्ट है, प्राइसिंग पॉलिसी देखना मैनेजरियल पार्ट है, या और प्रोडक्शन एनालिसिस करना भी मैनेजरियल इकोनॉमिक्स का पार्ट है, जबकि अकाउंटिंग थ्योरी हमारे अकाउंटिंग का पार्ट होता है। ठीक है, तो ये सारा यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पे इस पे लाइन नहीं कर रहा है। नेक्स्ट है डिमांड एनालिसिस इंक्लूड, यानी कि जो डिमांड एनालिसिस होती है उसमें क्या चीज़ इंक्लूड की जाती है। Demand forecasting, demand elasticity study, indifference curve analysis या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Demand analysis के अंदर हम फोरकास्टिंग भी करते हैं, इलास्टिसिटी की स्टडी भी देखते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट कितना इलास्टिसिटी है उसकी, यानी कि कौन सा प्रोडक्ट प्राइस से कितना वेरी कर रहा है, ठीक है, कितना उस पर इफेक्ट पड़ता है। इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस भी हम इसके अंदर चेक करते हैं। ये सारी चीज़ें हमारे डिमांड एनालिसिस के अंदर आती हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। नेक्स्ट है लॉ ऑफ डिमांड इम्प्लाइज। अब जो लॉ ऑफ डिमांड है वो हमें क्या बताता है, बहुत सिंपल है, आप इस सबको बता सकते हैं। Qualitative relationship between demand and supply, quantitative relationship between price and demand, quantitative relationship between price and demand, या फिर quantitative relationship demand between demand and supply. तो देखिए यहाँ पर लॉ ऑफ डिमांड की बात की जा रही है, याद रखना यहाँ पे फ्रेंड्स आप। तो देखिए लॉ ऑफ डिमांड की बात करें तो एक क्वालिटेटिव रिलेशनशिप होता है हमारा बिटवीन प्राइस एंड डिमांड के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, लॉ ऑफ डिमांड। और अगर इसके बाद, ये तो हमारा हो गया लॉ ऑफ डिमांड, अगर हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की बात करते हैं तो यहाँ पर आ जाता हमारा क्वांटिटेटिव, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which one of these is an exception of law of demand. अब इसमें से कौन सा एक्सेप्शन है लॉ ऑफ डिमांड का? Demonstration effect of goods, Giffen goods, future scarcity of goods या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो अगर हमने एक्सेप्शन पढ़े हैं आप लोगों ने लॉ ऑफ डिमांड के, तो देखिए डेमोन्स्ट्रेशन भी बात करता है लॉ ऑफ डिमांड के एक्सेप्शन, गिफिन गुड्स भी बात करता है and future scarcity of goods भी इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। इन सबका आपको पता होगा कि डेमोन्स्ट्रेशन गुड्स इफेक्ट में क्या चीज़ें हैं, गिफिन गुड्स में क्या है and future scarcity of goods में क्या है। तो ये एक्सेप्शंस होते हैं जो कि लॉ ऑफ डिमांड जो होता है उस पर इसका, इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है elasticity of demand is based on which of the following factors. अब जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वो हमारी कौन से फैक्टर्स पे बेस्ड होती है? Range of substituted available, joint demand, proportion of income spent on commodity या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें इसके इफेक्ट की, तो देखिए और ये सारे ही फैक्टर्स जो हैं हमारे, ये सारे ही हमें इफेक्ट करते हैं डिमांड के, क्योंकि देखिए हमारे अगर हमारे सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है, जो भी हम प्रोडक्ट कर रहे हैं, अगर उसका प्राइस हाई हो गया है और उसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है तो हम उसको नहीं खरीदेंगे, तो ये क्या हो गया, एक्सेप्शन हो गया। ये क्या है, वहाँ पर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पे इफेक्ट पड़ रहा है। सेम उसी तरह से अगर जॉइंट डिमांड है, अगर एक प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज हो रही है तो उसके साथ जो उसका दूसरा प्रोडक्ट होगा जो उसके साथ जॉइंट में है, हम उसको भी कोई परचेस नहीं करेगा, ये भी इफेक्ट कर गया। थर्ड है प्रोपोर्शन ऑफ इनकम स्पेंड। अब ये डिपेंड करता है कि इनकम का कौन कितना प्रोपोर्शन आपको स्पेंड करना है। हो सकता है कि कोई, अ, पर्सन ऐसा है जो कि अपने इनकम का सिर्फ थर्टी परसेंट खर्च करता है, ठीक है, अब उसकी इनकम इंक्रीज हो रही है तो उस इंक्रीज इनकम का थर्टी परसेंट नहीं, वो पहले जितना खर्च करता था अभी भी वो उतना ही खर्च करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, वो जितना खर्च करता है उस प्रोपोर्शन पर डिपेंड करता है। तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि इफेक्ट कर जाते हैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not the function of a managerial economist. अब इसमें से कौन सा मैनेजरियल इकोनॉमिस्ट का फंक्शन नहीं है? Industrial market research, determining rate of interest in money market, capital budgeting या फिर इन्वेस्टमेंट एनालिसिस। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन बी जो है determining rate of interest in money market, ये इसका पार्ट नहीं है, जबकि हमारा इंडस्ट्रियल मार्केट रिसर्च देखना, कैपिटल बजटिंग, इन्वेस्टमेंट एनालिसिस, ये सारे मैनेजमेंट के पार्ट आ जाता है, इसलिए ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Determining rate of interest in money market ये हमारा फाइनेंस का पार्ट हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is not a type of demand. अब इसमें से कौन सा हमारा जो डिमांड की टाइप्स नहीं है? Price demand, derive demand, supply demand या फिर जॉइंट डिमांड। तो देखिए यहाँ पर प्राइस डिमांड, डिराइव डिमांड और जॉइंट डिमांड ये तीनों पार्ट हैं, जबकि सप्लाई डिमांड हमारा टाइप ऑफ डिमांड में नहीं आता, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which is not the type of elasticity of demand. अब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में कौन सा इसका टाइप नहीं है? Price elasticity, income elasticity, supply elasticity या फिर एडवर्टाइजिंग इलास्टिसिटी। तो आपने टाइप्स ऑफ इलास्टिसिटी पढ़ी होगी, कितने टाइप्स की हमारे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है। तो देखिए उसमें से अगर हम बात करें तो हमने इसके अंदर प्राइस पढ़ी है, इनकम पढ़ी है और एडवर्टाइजिंग पढ़ी है। सप्लाई इलास्टिसिटी नहीं होती है, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर भी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे आज का प्रैक्टिस सेट। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।